हेलो फ्रेंट्स वेलकम इन टेक्नो भाजान यूट्यूब चैनल फ्रेंट्स आज मैं आपके सामने एक नई स्मार्ट वाच लेकर रहे हूं और यह बहुती ज्यादा सस्ती स्मार्ट वाच है जिसका मॉडल नबर है T900 अल्ट्रा तो फ्रेंट्स इस वीडियो के अंदर हम इस इसके अंदर दिये गए तो फ्रेंट्स अगर आप इसको बाय करना चाहते है तो डिस्क्रिप्शन लिक देदुना वहां जाकर आप इसको चेक कर सकते हैं तो डबल से हम एप का वीडियो नहीं बनाएंगे मैं आपको इसको श्रीफ आपको कनेक्क करके बता दूब अपने मुबाइल फोन से और एप का वीडियो मैं आपके साथ में शेर कर दूँगा तो चलिए फ्रेंट जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंट्स यह हमारी स्मार्ट वाच का बॉक्स और यहां पर सबसे पहले आपको तो टी 900 अल्टरा बिक स्क्रीन देखने को मिल जाती है जिसकी स्क्रीन साइज है 2.09 इंफिनिट डिस्प्लेइस के अंदर दिये गए और हाई वाच प्रो एप आपको इंस्टॉल करना है इसको यूज करने के लिए तो इसका वीडियो अलग से हम बना चुके है मैं इसमें शे बॉक्स ओपन करती है आपको सबसे पहले यूजर मैनुवल देखने को मिल जाएंगा कैसे इसको यूज करना है सारी चीजे इसके अंदर दी गई है सबसे पहले आपको यहाँ पर बेल्ट देखने को मिल जाते है एक वायरलेस चारजर आपको देखने को मिल रहा है जो दो back लार का strap हमने लिया इसमें और आपको यहां पर मेटल के दो clip नजर आ रहे हैं और यहां पर आमको बहुत सारे hole नजर आ रहे हैं तो यह आपकी wrist की यह size केसाबân आप इसको adjustment कर सकते हैं यह clip आपको निकालना है और कही पर भी आप इसको लगा दूसरी जो चीज हमको मिलिए इसके साथ में वो है वायरलेस चारजर, अभी जो वायरलेस चारजर आ रहे है इसके वायर की साइज काफी अच्छी आ रही है, काफी बड़ी आ रही है, पहले जो बहुत ही छोटे चोटे आते थे, तो फ्रेंड्स यह हमारी स्मार्ट वाच का डाइल और काफी बिग है, और पूरा रेपिंग है, फ्रेंड्स यह हमारा डाइल और यह बहुत ही बिग साइज का डाइल है, और इसकी जो साइज है यह है 2.09 डिस्पले है, यह काफी बड़ा है, तो चलिए फ्रेंड्स हमारे डाइल को देख लेते हैं, तो आप देख रह यह क्लिक भी करेंगा और स्क्रोलिंग भी करेंगा स्क्रोलिंग भी इसके अंदर वर्क करता है इधर साइड में हम देखे फ्रेंड्स तो आपको speaker देखने को मिल रहा है और उसके नीचे sports बटन देखने को मिल रहा है दूसरी watches के अंदर आप इसको one time क्लिक करेंगे तो sports mode में आप चले जाएंगे लेकिन इसके अंदर आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं आपको जो function जाएए उस पर आप इसको set कर सकते हैं कैसे set करना है मैं बताने वाला हूँ पीछे side में हम देखे friends तो आपको यहाँ पर sensor देखने को मिलता है और यहाँ पर charging के लिए कोई point नहीं है क्योंकि यह wireless charger इसके अंदर दिया गए बस इसके उपर आप इस तरीके से रखेंगे तो यह खुदी चिपक जाएंगा friends यहाँ पर जो hole आपको नज़र आ रहा है यहाँ पर strap को रखे इस तरीके से drag करना है आपको तो friends आप देख रहे हैं कि black color की पूरी watch है हमारी और काफी शानदार यह लग रही है और इसके अंदर जो scroll बटन के ओपर orange और इधर action बटन के ओपर orange जो color है यह काफी जबरदस combination इसका लग रहा है यहाँ पर on off का बटन दिया गए इस बटन को हमको long press करना है sound आ चुका है हमारी smart watch on हो चुकी है चलिए इसका एक एक function हम देख लेते हैं तो देखिए मैं इस तरीके से swap कर रहा हूं तो आप देख रहे हैं कि इसके wallpaper change हो रहे है आप जो चाहें wallpaper रख सकते हैं जब app से connect करेंगे तो वहाँ पर 140-150 wallpaper आपको देखने को मिल जाएंगे इधर से इधर कर रहे है तो wallpaper change हो रहे है और आप देख रहे हैं कि इधर से मैं इधर कर रहा हूं तो यहाँ पर एक shortcut list आ रही है इसमें heart rate वगरा जो भी आप चाहें यहाँ पर आप customize भी कर सकते हैं ठीक है उपर से नीचे की तरफ देखे हैं हम तो messages वगरा के यहाँ दिए गया है तो अभी कोई messages हमने active नहीं किये है क्योंकि इसको app से भी connect नहीं किये है नीचे से आप उपर जाएंगे तो आप देखेंगे सबसे पहले तो Bluetooth on off का बटन यहाँ पर आपको मिल जाता है यह on जब आप connect करेंगे तो Bluetooth on आपको रखना है यहाँ पर क्लिक करें friends style पर यहाँ छे मेनू इसके अंदर दिए गया है तो अलग-अलग menu style दिए गया है तो उसको हम check करेंगे भी पहले पर मैं set कर दो यहाँ पर देखेंगे क्लिक करने जबाद आप audio music के अंदर आ जाते है आप यहाँ से song play कर सकते है reverse forward भी आप कर सकते है यहाँ पर देखें torch भी इसके अंदर दी गई है तो torch को वापस बन करता हूँ तो देखें मैं इधर सिधर कर रहा हूँ तो मैं back जा रहा हूँ एरफोन mode पर आप कर सकते है तो आपके calling वगरा सारी चीजे इसमें बंद हो जाएंगी moon नजर आ रहा है तो यह night mode के अंदर है night mode आप कर देगी तो यह आपको disturb नहीं करेंगी night के अंदर चलिए इसको बंद कर देते है तो friends आपने देखा कि इस तरीके से 6 option हमको उपर side में देखने को मिल जाते है उपर आप देखेंगे तो battery indicator है कितनी battery है यह बता रहा है उसके बाद में इसका connection और यहाँ पर music वगरा का symbol नजर आ रहा है चलिए back करते है तो friends चारो function हमने देख लिए इधर से आपको shortcut देखने को मिल रहा है इधर से आप wallpaper change कर सकते है उपर से आप messages वगरा इसके पढ़ सकते है friends side का जो button यहाँ पर दियागा इस पर आप click करेंगे तो आप देखेंगे कि आप stop watch के अंदर चले गए तो friends दूसरी जो watches होती है उसके अंदर आप direct sports mode में जाएंगे यहाँ पर stop watch मिस लिया है क्योंकि मैंने stop watch इसके उपर set किया हूँ आप जो भी जादा use करते है इस button पर आप उसको set कर सकते है जैसे आप Apple के iPhone के अंदर जैसे set करते है उस तरीके से आप इस पर customize करके अपनी पसंद की चीज़े set कर सकते है यह हमारा पहला menu style तो आप देख रहे है कि touch screen भी यहाँ पर काफी अच्छे से काम कर रहा है next देखे friends तो यहाँ पर जो नीचे कपटाना है तो यहाँ से देखिए off यहाँ से on यह on ठीक है यहाँ पर हम click करेंगे और एक एक menu style अब हम इसका देख लेंगे तो menu style यहाँ से भी हम change कर सकते है दो तीन चार पांच छे ऐसे change कर सकते है लेकिन मैं आपको एक shortcut तरीका यहाँ पर दिखा रहा हूँ जब one time हम इसको click करेंगे तो हम menu के अंदर आजेंगे तो यह देखिए menu style यहाँ पर दिया गया है और scrolling भी यहाँ पर work कर रहा है तो यहाँ पर क्या करना है आपको दो बार इसको continue प्रेस करना है देखिए यह change हो चुका है यह भी हमारा एक menu style है और यह पहले number का है काफी जबरदस menu style है फिर दो बार क्लिक के हूँ देखिए यह list के अंदर आगया है तो यहाँ पर भी scrolling up work कर रहा है फिर मैं दो बार क्लिक कर रहा हूँ तो यह देखिए नया style है फिर फिर मैंने क्लिक के हूँ देखिए फिर नया style के अंदर आ गया है तो friends इस तरीके से आपको 6 menu style इसके अंदर देखने को मिलेंगे दो बार क्लिक करना है सिर्फ आपको यह menu style change हो गया है यह छटे वाला है वापस हम पहले पे आ चुके है तो चलिए friends सबसे पहले हमारे mobile से हमारी smart watch को connect कर लेते है तो आपको सबसे पहले इसकी app डाउनलोड करना है जो इसकी app है वो है high watch pro तो यहाँ पर high watch pro आपको आपके google play store के अंदर दाल देना है high watch pro यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए open आ रहा है आपको install करना है क्योंकि already मैंने इसको install कर चुका हूँ तो friends हमने high watch pro smart watch की app डाउनलोड कर चुके है चलिए हमारी mobile को हमारी smart watch से connect करते है तो सबसे पहले smart watch को on रखना है और आपका bluetooth भी यहाँ से इसको on रखना है आपके mobile के bluetooth में जाना है और उसकी setting में जाकर यहाँ पर आपको search करना है T900 Ultra देखिए यहाँ पर पहले पर ही मेरे स्प्यार है मैं यहाँ किलिक करूँगा connecting हो रहा है friends आप देख रहे हैं कि connected for calls and audio यहाँ पर आ चुका है मतलब हमारी smart watch हमारे mobile से इसका bluetooth कनेक्ट हो चुका है अगर आपको एप से इसको connect करना है तो आपको एप में जाना पड़ेंगा एप को open करना पड़ेंगा और यहाँ पर set button जो है तो यहाँ देखिए अप के अंदर सबसे पहले आपको आपकी daily routine जो चीज़े है heartbeat वगेरा आप कितना चले कितना calories आपने burn किया वो सब वहाँ पर दिखेंगा दूसरा आप देखेंगे तो motion sports mode यहाँ पर सारे दिएगे माइन आपकी detail आप यहाँ दाल सकते हैं तो friends यहाँ पर आपको set option नजर आ रहे है set पर आपको click करना है आप देखिए bind device to experience more feature आपको option दिखेंगा और disconnected यहाँ आ रहे है तो हमको यहाँ पर click करना है यहाँ पर search हो रहा है तो location आपको मांग रहा है तो location आपको यहाँ से on कर देना है फिर हमको double उससर पर click करना है देखिए यहाँ पर T900 ultra आ रहे है इस पर click कर देना है और देखिए हमारी app connect हो रही है हमारी smart watch से तो इस तरीके से आप app से इसको connect कर सकते हैं कोई ज़्यादा procedure नहीं है app कैसे use करना है इसका अलग से वीडिया वहाँ जाकर आप देख सकते हैं चलिए friends हमारी smart watch app से connect हो चुकी है चलिए friends हमारे wireless charger को check कर लेते हैं तो यहाँ पर adapter में लगा देना है इसे और हमारी smart watch के पीछे इसको बस ऐसे ठोड़ देना है देखे friends आप देख रहे हैं कि charging यहाँ पर शो कर रहा है कि charging हो रही है और जिस वक्त यह smart watch चार्ज होंगी उस वक्त आप कोई भी काम इसमें करना ही सकते ठीक है और आप देख रहे हैं कि बहुती ज़्यादा sensitive है यह सिर्फ आप इसके पर इसा रख देंगे तो यह charging शुरू हो जाएंगी यह देखे एक बार टेस्ट कर लेते है charging शुरू हो चुकी है तो यह बहुती जबरदास function है इसमें तो चलिए friends हमारी smart watch के एक-एक function को देख लेते है इस वक्त मोबाइल से connect है हमारी watch और Bluetooth से भी connect है तो यहाँ पर एक-एक function इसके देख लेते है सबसे पहले menu में आप जाएंगे डाइल आपको देखने को मिलेगा तो देखे friends यहाँ पर आप कोई भी आपका number प्रेस करेंगे और यहाँ से calling करेंगे तो देखे calling यहाँ पर लग रही है क्योंकि हमने यहाँ पर calling जा रही है तो इसको मैं cancel कर देता हूँ ठीक है तो आपको contact number जो save करना है आपकी app के अंदर save करना है वो यहाँ पर show करेंगे जिससे आप direct calling कर सकते है heart rate वगरा नीचे दिये गए तो यह bogus चीज़े होती है इस पर ध्यान आपको देना नहीं है blood oxygen यह भी bogus चीज़ है उसके बाद health tricyclic तो यह आप कितने step चले कितने calories आपने burn किये और आपका heart rate वगरा सब यहाँ पर show करेंगा तो कुछ चीज़े इसमें सही है जैसे step वगरा आप चले कितना यह बता देंगा लेकिन heart rate वगरा इस पर आपको ध्यान नहीं देना है और check भी नहीं करना है क्योंकि यह bogus चीज़े होती है यह made in china product है इस पर आपको भरोसा नहीं करना है ECG यहाँ पर heart का है तो यह भी आपको करना नहीं है देखें मैं जैसी option यहाँ पर खोल रहा हूँ तो यहाँ पर आप देख रहे है कि mobile के अंदर भी यह सारी चीज़े खोल रही है क्योंकि यह एक दूसरे से connect है sports क्लिक करेंगे आप तो running, bike, riding, strength, training, basketball, tennis, volleyball, football यह सारे आपको चुरो हो चुका है और यहाँ पर camera ने photo ले लिया है तो यहाँ पर आप start button पर click करेंगे तो लेंगा यह आप घड़ी को सिर्फ shaking करेंगे तो भी यह photo लेंगा आपको दिख रहे है कि camera automatically photos ले रहा है next देखें तो blood pressure तो यह भी मैं पता चुका हूँ इस पर आपको ध्यान नह यहां से कर सकते है weather weather पर आपके area का weather का चल रहा है वो यहां पर आपको show करेंगा क्योंकि mobile से connect है तो सारी चीज़े बताएंगा looking for आपका mobile घर घुम जाते है तो आपको ढूनना है तो यहां पर इसको open करके आपको start करना है तो देखें यहां पर mobile के अंदर आवाज आ रही ह यहां से आपको इसको off कर देना है यह आपकी smart watch नहीं दिख रही है तो आप mobile के जरीए से smart watch को ढून सकते है यान यह दोनों एक दूसरे को बताने का काम करेंगे नीचे देखेंगे तो आपको slip कितना आप सोय कितना timing कितने गहरी नीन लिए सारी यह चीज़े बताएंगा ल WhatsApp के Instagram के वो सारे messages आपको इसके उपर देखने को मिलेंगे stop watch आप sports वगरा खेलते है तो इसका आप इस्तिमाल कर सकते है QR code इसकी app install करने के लिए आप इसका इसका इस्तिमाल करेंगे more यह बहुत ज्यादा important बटन इसके अंदर दिया गया देखें सबसे पहले change watch option आपको मिल और उसके बाद में Siri है तो यहाँ पर आप डारेक्स को जो भी आप कहेंगे तो यह आपकी वाइस या यह एलेक्सा वगरा के जैसा काम करेंगा लेकिन आपको इसके लिए आपके नेट से connect होना जरूरी है तो देखिए मैं जो भी यहाँ पर कह रहा हूं तो मेरा mobile यहाँ प function आपको इसके अंदर मिल रहा है तो friends यह सीरी करके जो option इसके अंदर मिला यह बहुत ही जबर्दा से about आप पूरी watch की information ले सकते है यह फिर आप आपकी watch को off भी कर सकते है next देखते है language set आप आपकी साफ से language यहाँ set कर सकते है वैसे आपको English ही रखना है set time आप timing यहाँ पर आप से 15 से कंड पर कर सकते है 30 से कंड पर कर सकते है एक मिनिट पर यह तीन मिनिट पर लेगिन जितना ज्यादा आप रखेंगे उतना जल्दी बैटरी इसकी खतम होंगी go back time और timing को वापस reset करने के लिए अप इसको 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 अनकर देंगे तो इसके अंदर अब देखें यहां पर side key setting यह नए option इसके अंदर दिये गए यह पुराने smart watch इसके अंदर आपको यह option देखने को इन बिलेंगे तो यहां पर side key पर मैं क्लिक कर रहा हूं तो देखें यहां पर sports है तो यह है वो side key मैंने आपको बताया था कि कस्टमाइज जो चीज चाहे आ तो अब भी देखें side key पर क्लिक कर रहा है तो यहां पर sports mode आ रहा है ठीक है दिख रहा है आपको side key और देखें हाँ blood pressure है सारे option आपको यहां मिल दाएंगे तो मैं game कर देता हूं ठीक है अब मैंने side button पर game कर दिया हूं अब देखें मैं here side button क्लिक किया हूं देखें game के तो यह split section कौन सा है, देखें, जो मैंने side में, आपको side से करके, जो shortcut की list आ रही थी, यह वो section है, अगर आप इसको off कर देखेंगे, तो आप वो option बंद हो जाएंगा, देखें, देखें, मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, वो option अब side से नहीं निकल रहा है, यह on कर दिया हूँ मैंन इसको, on, आप देखें, आगे है list, तो इस तरीके से आप आपकी split section को on कर सकते हैं, friends next देख लेते हैं, हाँ पर आपको facebook, twitter और whatsapp देखने को बिल रहा है, तो आपको सिर्फ इसके notification मिलेंगे, आप direct इनको use नहीं कर सकते हैं, और notification आपको जभी मिलेंगे, जब आप आपकी app क इसके उपर ये सारी options को on कर देंगे, ठीक है, तो उस वक्त आपको इसकी notification देखने को मिलेंगे, next देखिए तो इसमें आपको game देखने को मिल जाता है, क्योंकि big size की screen है, तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, देखिए, game आप इस पर आसानी से खेल सकते हैं, और काफी fast work कर रहा है, जो हमारा player है, यानि watch काफी अच्छे से काम कर रही है, तो friends इस तरीके से आप game भी इसके उपर play कर सकते हैं, और वापस back करते हैं, और नए function है ये इसके अंदर, और T800 के अंदर भी ये function आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन इसके अंदर आपको big size की screen इसके अंदर, नेक्स्ट है, आपको calendar आपको देखने को मिल रहा है, तो date अगर आपको देख सकते हैं, उसके बाद आपको calculator यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जो बहुत ज़्यादा useful है, और यहाँ से calculator भी ठीक से work कर रहा है, ठीक है, नेक्स्ट आखिर में जो option इसमें दे देख लिए, उसके बाद mobile से हमने इसको connect कर लिया था, Bluetooth से connect किया था, calling कैसे करना है, कैसे आपको number save करना है, सारी total चीज़े हम इसकी देख चुके है, तो friends मैं उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आओगा, इसे तरीके के वीडियो स्पाने के लिए, smart watches के वीड थेंक यू